Kerasmooth Kerasmooth तो आप लोग ने सुना ही होगा, बहुत सारे लोग कैरेटीन स्ट्रेटनिंग कराते हैं, बट केरा स्मूथ जो कि बहुत ही बेहतरीन है, ये केमिकल हेयर्स हो या फिर एक वर्जिन हेयर, बहुत ही बेहतरीन सा रिजल्ट आता है जो कि आपके सामने है। तो हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोग का मेरे YouTube channel Rohit haircut tutorial में। तो आज आप लोग देख सकते हो मेरे पास दो प्रोडक्ट है, एक लॉरियल का स्मूथनिंग क्रीम है और दूसरा कैरेटीन का प्रोडक्ट है, और जो सीरम तो आप लोग जानते ही हो। तो आज इसी से हम लोग करेंगे केरा स्मूथ, जो कि कैरेटीन और स्मूथनिंग का मिक्सचर है केरा स्मूथ। तो दोस्तों फटाफट वीडियो को लाइक कर लीजिए क्योंकि काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन वाला वीडियो मैं आप लोग के लिए लेकर आ गया हूं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं बेसिक फोर सेक्शन से। तो सबसे पहले आप लोग अच्छी तरीके से शैम्पू कर लेंगे। जैसे कि आप लोग को पता है कि कोई भी ट्रीटमेंट स्टार्ट करने के पहले हम शैम्पू करते हैं, और हमेशा ग्लव्स का यूज़ करिए क्योंकि हम बहुत ही ज़्यादा केमिकल यूज़ करने वाले हैं आज, दो टाइप्स के केमिकल्स, और इसमें आप लोग को काफ़ी बेहतरीन रिजल्ट मिलने वाला है और बहुत कुछ सीखने मिलना है। तो वीडियो को लास्ट तक देखना ताकि लोगों को आप लोग को समझ में आए। तो देखिए दोस्तों, हम लोग लिए हैं स्मूथनिंग क्रीम। आप लोग अगर स्ट्रॉन्ग कर्ली हेयर हैं तो एक्स्ट्रा रेसिस्टेंस वाला हेयर्स का क्रीम लीजिए, या फिर अगर आप लोग का नॉर्मल या पतले हेयर्स हैं तो आप उसके लिए नॉर्मल ब्लू जो सिग्नेचर्स रहते हैं ये रेसिस्टेंस हेयर्स का, बस वही आप लोग क्रीम ले सकते हो। तो चलिए हमने क्रीम निकालना स्टार्ट कर दिया है। आज हम लोग बहुत ही डिटेल्स में आज का ये वीडियो बनाया है। तो दोस्तों प्लीज़ दोस्तों फिर से मैं एक बार बोलना चाहूँगा कि वीडियो को लास्ट तक बने रहना ताकि आप लोग का कोई भी डिटेल्स मिस ना हो। तो चलिए हम आ चुके हैं हमारे हेयर्स पर। तो हमने सेक्शंस निकाल लिए थे जो बेसिक फोर सेक्शन से, और फिर हम स्टार्ट करेंगे क्रीम को अप्लाई करना। तो क्रीम आप लोग देख सकते हो मैं किस तरह अप्लाई कर रहा हूँ। आप लोग जब स्मूथनिंग करते हो या फिर आप लोग जो भी एक हेयर स्पा ट्रीटमेंट या फिर कोई भी ट्रीटमेंट करते हो तो आप बेसिक फोर सेक्शंस निकाल के जिस तरह पतले पतले सेक्शंस पे आप लोग क्रीम लगाते हो, उसके बाद मल्सीफाई करते हो, उसी तरह आप लोग को स्मूथनिंग का क्रीम मल्सीफाई कर लेना है। स्टार्टिंग का जो फर्स्ट क्रीम है वो हमारा स्मूथनिंग के प्रोसीजर के हिसाब से ही चलेगा, और उसके बाद किस तरह चेक करना है और उसके बाद किस तरह हमें कैरेटीन यूज़ करना है, कैसे क्या प्रोसेस होगा, पूरा डिटेल में आज का वीडियो है। बस आप लोग के कमेंट्स के लिए मैं आप लोग के लिए एकदम डिटेल में वीडियो लेकर आया हूँ। वीडियो काफ़ी लंबी है, लेकिन ये वीडियो आप लोग देखने के बाद कह स्मूथनिंग का आप लोगों का एक भी डाउट नहीं रहेगा, पूरा डाउट क्लियर हो जाएगा। तो देखिए step by step हम लोग क्रीम लगाते जा रहे हैं स्मूथनिंग के। मल्सीफाई बहुत ही अच्छी तरीके से करना है। अगर इतना वीडियो देखने के बाद भी अगर आप लोग को लास्ट में डाउट रहेगा तो मेरा जो Instagram आईडी है वहाँ पर जाकर आप लोग मुझे कमेंट्स कर सकते हो, जो भी छोटे मोटे डाउट्स है वहाँ पर हम क्लियर करेंगे। तो चलिए क्रीम पूरा हमारा प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद में मैं आप लोग को दिखाता हूँ कि किस तरह हमें इसे चेक करना है और चेक करने के बाद में हमें किस तरह प्रोसेस आगे का स्टार्ट करना है। जब भी आप लोग कोई भी क्रीम का एप्लीकेशन करेंगे हमेशा ये याद रखिए कि आप लोग को बॉटम से लेके एंड तक अच्छी तरीके से लगाना। बहुत लोग क्या करते हैं कि बॉटम में तो क्रीम लगा लेते हैं लेकिन एंड्स का जो क्रीम है वहाँ पर लगाते नहीं है। देन उसके बाद वेव्स आते हैं, प्रॉपर तरीके से ट्रीटमेंट होता नहीं है और फिर बोलते हैं कि बराबर से रिजल्ट नहीं आया। तो दोस्तों जब भी आप लोग कोई काम करिए बहुत ही प्रॉपर तरीके से आप लोग का क्रीम लगना चाहिए। फिंगर से देखिए मैं जिस तरह मल्सीफाई कर रहा हूँ आप लोग को उस तरह मल्सीफाई करते हुए इस क्रीम को अच्छी तरीके से लगाना है।
जब हमारा क्रीम प्रॉपर तरीके से लग जाए उसके बाद ही आप लोग को फिर से एक बार चेक करना है कि कहीं हेयर्स में रह तो नहीं गई हैं। अगर रह गए हैं तो आप लोग को लगा लेना है क्रीम को। तो देखिए दोस्तों, सेक्शन बाय सेक्शंस में क्रीम लगाते जा रहा हूँ, पतले पतले सेक्शंस लेते हुए। आप लोग का सेक्शंस हमेशा पतला ही रहेगा। ये आप लोग कर्ली हेयर हो चाहे थीन हेयर हो, किसी पर हेयर पर आप लोग Kerasmooth कर सकते हो। Kerasmooth का रिजल्ट बहुत ही बेहतरीन आता है, एकदम नेचुरल नॉर्मल स्ट्रेट लुक दिखता है और एक बाउंसी से लुक आता है। तो आज का वीडियो जैसे कि मैंने बताया कि काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो दोस्तों अगर अभी तक यहाँ तक आया और लाइक नहीं किया तो जल्दी से लाइक कर लीजिए, क्योंकि अभी तो पहला प्रोसेस ही चल रहा है, अभी तो पूरा प्रोसेस बाकी है। जब पूरा प्रोसेस आप लोग देखोगे तब आप लोग को केरा स्मूथनिंग में जो भी डाउट है वो पूरी तरीके से क्लियर हो गया होगा। तो दोस्तों देखिए, मैं आ चुका हूँ ईयर टू ईयर वाले सेक्शंस पे, और ईयर टू ईयर वाले सेक्शंस पे भी आप लोग को बहुत ही संभाल के रूट को छोड़ते हुए आप लोग को क्रीम लगाना है। रूट पर क्रीम नहीं आना चाहिए, रूट को बहुत ही अच्छी तरीके से छोड़ना है। आप लोग को एकदम थोड़ा सा इतना ज़्यादा भी नहीं छोड़ना है कि वेव्स बहुत जल्दी आ जाएं। तो थोड़े थोड़े रूट्स को छोड़ते हुए आप लोग को क्रीम लगाना है। और हाँ, जब भी आप लोग कोई भी ट्रीटमेंट करें, शैम्पू कंडीशनर आप लोग को अच्छी तरीके से करना है, वरना आप लोग का जो प्रोसेस है उस प्रोसेस में जो क्रीम है वो अच्छी तरीके से हेयर्स में जाएगा नहीं, जो उनके लेयर्स हैं उसके अंदर तक इनविजिबल नहीं होगा, जिसकी वजह से हमें अच्छा सा लुक नहीं मिल पाएगा। तो दोस्तों जब भी कोई एप्लीकेशन करो, शैम्पू करना बहुत ज़रूरी है, कंडीशनर नहीं करना, सिर्फ शैम्पू। कंडीशनर कब करना है मैं आपको बताऊंगा, सिर्फ शैम्पू करना है। हो सके तो दो से तीन बार शैम्पू करिए, जो भी हेयर्स में डस्ट, ऑयलिंग या फिर जो भी कुछ है वो पूरी तरीके से निकलना चाहिए। तो दोस्तों देखिए, हमने प्रॉपर तरीके से हमारा फर्स्ट क्रीम का एप्लीकेशन कंप्लीट कर लिया है। अभी तो हमने सिर्फ स्मूथनिंग का क्रीम लगाया है, अभी तो हमारा Kerasmooth का केराटिन तो बाकी है। तो देखिए इसके आगे तो हमने इसे एप्लीकेशन करने के बाद में इसे हम रखेंगे थर्टी मिनट्स के लिए, देन उसके बाद में हमें इसे चेक करना है। तो चेक किस तरह करना है, मैंने आप लोग के लिए एक वीडियो बनाई थी कि हमें किस तरह चेक करना है कि हमारा जो प्रोसेस है वो कंप्लीट हो गया है कि नहीं। जब आप लोग हेयर्स के पतले से सेक्शंस को लेकर और जब खींचेंगे और वो रबड़ की तरह जब तनेगा तो समझ जाइए कि आपका प्रोसेस वहाँ से कंप्लीट हो चुका है। तो आप लोग को ये नहीं कि एक साइड से आपने चेक कर लिया और बस हो गया, आप लोग को सारे सेक्शंस के पास से पतले हेयर्स लेकर चारों तरफ से चेक कर लेना है, क्योंकि कहीं कहीं पे प्रोसेस रह जाते हैं, जहाँ पे आपने क्रीम लास्ट में लगाया वहाँ पर रह जाते हैं। तो आप लोग को वहाँ पर भी प्रॉपर तरीके से चेक करना है। अगर नहीं हुए होंगे तो आप पाँच दस मिनट और रुकिए, देन उसके बाद फिर से चेक करिए। ये नहीं कि आपको वापस से आधा घंटा रुकना है, नहीं, आपको पाँच से दस मिनट बस वेट करना है, देन उसके बाद वापस से चेक करना है कि कहीं हमारे हेयर्स रह तो नहीं गए, और फिर उसके बाद में आप लोग को वॉश कर लेना है। तो हम लोग इसे थोड़ा सा गर्म पानी से वॉश करेंगे ताकि अगर जो भी प्रोसेस कंप्लीट नहीं हुआ होगा वो प्रोसेस प्रॉपर हो जाएगा। तो गर्म पानी है कि यानी कि इतना गर्म पानी कि नॉर्मल सा एकदम हल्का हो, ज़्यादा गर्म ना लगे बालों में। तो अब हम इसे कर रहे हैं शैम्पू। आप लोग सोचते होंगे कि स्मूथनिंग में तो हम शैम्पू नहीं करते, इसमें शैम्पू कैसे कर रहे हैं, क्योंकि हम कर रहे हैं Kerasmooth, और Kerasmooth में हम जो कैरेटीन का जो शैम्पू आता है प्री शैम्पू, तो उस प्री क्लींजिंग शैम्पू से हम पूरा अच्छी तरीके से वापस से शैम्पू करेंगे।
और शैम्पू करने के बाद में आप लोग देखोगे उसमें जाल टाइप में यानी कि एकदम रफ जैसा हेयर्स हो जाएंगे, ताकि जो भी हेयर्स के उसके क्यूटिकल्स लेयर हैं वो अच्छी तरीके से ओपन हो जाए। उसके बाद जो हम प्रोसेस यूज़ करने वाले हैं केराटिन का वो एक बेहतरीन सा है। तो आप लोग को शैम्पू करना है। अगर हम लोग स्मूथनिंग करते हैं तो ये क्रीम को वॉश करने के बाद में हम कंडीशनर यूज़ करते हैं, बट हम कर रहे हैं Kerasmooth. तो Kerasmooth के लिए आप लोग शैम्पू यूज़ करेंगे, कंफ्यूज बिल्कुल मत मत होना। वॉश करने के बाद में हम इसे अच्छी तरीके से टॉवल ड्राई कर रहे हैं। देन उसके बाद में कोम से अच्छी तरीके से हम इसे कोम कर लेंगे, स्ट्रेट कोम, और देन उसके बाद में हम इसे करेंगे ड्राई। तो ड्राई आपको 100% करना है। आप लोग के हेयर्स में बिल्कुल भी पानी बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए। प्रॉपर तरीके से वॉश हो जाने के बाद ही आप लोग को आगे का केराटिन का प्रोसेस स्टार्ट करना है। तो आप लोग देखिए मैं ड्रायर भी किस तरह से कर रहा हूँ, ऊपर से नीचे की तरफ। ये नहीं कि आप लोग को किस तरह भी ड्राई कर देना है, नहीं, इसमें भी आप लोग को प्रॉपर ऊपर से नीचे की तरफ ड्रायर करना है। और जो हमारे ड्रायर में देख रहे हो आगे का जो मोजर लगा हुआ वो आप लोग के ड्रायर में लगा रहना चाहिए। और उसके बाद में हम लोग लेंगे पैंडल ब्रश, और पैंडल ब्रश से हम उसे स्ट्रेट अच्छी तरीके से ब्लो ड्राई कर लेंगे। तो दोस्तों यही सब फिनिशिंग लास्ट में आप लोगों को एक अच्छा सा लुक देगी। तो आप लोग को ये सब ध्यान में रखना है कि किस तरह करना है। हम लोग को हेयर्स ड्राई करना है, इसके लिए इसका मतलब नहीं कि हम किस तरह भी ड्राई कर दें, बहुत ही प्रॉपर तरीके से पैंडल ब्रश से ड्राई कर लेना है। उसके बाद में देख सकते हो आप लोग कि 50% हेयर हमारे अभी स्ट्रेट हो चुके हैं, अभी तो हमने आयनिंग भी नहीं की है। तो अब हम निकाल रहे हैं बेसिक फोर सेक्शंस, और बेसिक फोर सेक्शंस निकालेंगे। जब भी क्रीम कोई अप्लाई करते हैं तो बेसिक फोर सेक्शन ही निकालते हैं। तो अब हम स्टार्ट करेंगे हमारा केराटिन प्रोडक्ट। तो हम लोग यूज़ कर रहे हैं ब्यूटी गैरेज का केराटिन प्रोडक्ट, जिससे कि बहुत ही बेहतरीन सा रिजल्ट आएगा। आप लोग किसी भी टाइप का केराटिन का प्रोडक्ट यूज़ कर सकते हो, जीके का हो या फिर केटी का हो या फिर लक्सलीज का, कोई भी प्रोडक्ट आप लोग केराटिन यूज़ कर सकते हो। आप लोग जो भी प्रोडक्ट यूज़ करोगे केराटिन का स्मूथनिंग के साथ तो उसका नाम Kerasmooth ही होगा। कोई ज़रूरी नहीं है कि आप लोग को ब्यूटी गैरेज का ही यूज़ करना है। तो देखिए हमें जितनी क्वांटिटी में क्रीम चाहिए उतनी क्वांटिटी में हम केराटिन का क्रीम निकाल लेंगे। आप लोग चाहे तो दोबारा जब कम पड़े तो आप लोग ले सकते हो, लेकिन इतना ज़्यादा ना ले कि प्रोडक्ट हमारा वेस्ट हो जाए। तो ये देखिए ब्यूटी गैरेज का केराटिन प्रोडक्ट। तो चलिए इस पर भी लिखा हुआ स्मूथनिंग ट्रीटमेंट। तो इससे तो आप लोग को थर्टी टू ट्वेंटी परसेंट तक स्ट्रेट मिलता है अगर सिर्फ केराटिन करेंगे, बट Kerasmooth में आप लोग को आसानी से 70 से 80 परसेंट तक स्ट्रेट लुक मिल जाता है और एक बाउंसी वाला इफेक्ट आता है। तो चलिए हमने पतले पसंद सेक्शंस निकाल कर हमने क्रीम लगाना स्टार्ट कर दिया है। और हमारा आज का जो भी प्रोसेस है वो बहुत ही ध्यान से आप लोग देखिए। वीडियो थोड़ी बड़ी है लेकिन काफ़ी ज़्यादा नॉलेजेबल है। तो आप लोग का भी बहुत ही कमेंट आ रहा था Kerasmooth के ऊपर वीडियो बनाइए, तो पूरा डिटेल में आज का वीडियो है दोस्तों, लास्ट तक देखना। अभी तक लाइक नहीं किया हो तो दोस्तों लाइक ज़रूर करना, क्योंकि दोस्तों काफ़ी मेहनत लगती है आप लोग के लिए वीडियो बनाने में। तो आप लोग भी अपना प्यार दिखाइए। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना।
और नए नए जो भी हेयर स्टाइलिस्ट आ रहे हैं उनको भी आप लोग शेयर कर सकते हो। अगर जिसे भी Kerasmooth के बारे में नॉलेज नहीं है तो उसे आप लोग शेयर करके उनका नॉलेज बढ़ा सकते हो। तो चलिए दोस्तों, step by step हम लोग Kerasmooth करते जा रहे हैं। हम पहला जो क्रीम था स्मूथनिंग वाला वो हमने एप्लीकेशन कंप्लीट कर लिया है। ये कोई ज़रूरी नहीं है कि जो हमने फर्स्ट क्रीम यूज़ किया है लॉरियल का, आप लोग को लॉरियल का ही यूज़ करना है, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है। आप लोग को दो चीज़ इसमें यूज़ करना है, एक स्मूथनिंग क्रीम और एक कैरेटिन। स्मूथनिंग क्रीम भी कोई कंपनी का भी ले सकते हो, शॉस्कॉफ हो, वेला हो, मैट्रिक्स हो, कोई भी कंपनी का, और कैरेटिन भी आप लोग कोई भी कंपनी का ले सकते हो। बस प्रोसीजर आप लोग को मैं जिस तरह बता रहा हूँ वो आप लोग को पूरी तरीके से फॉलो करना है। इसी तरह आप लोग फॉलो करोगे तो आप लोग देखोगे कि बहुत ही बेहतरीन सा रिजल्ट आप लोग को मिलेगा। तो देखिए step by step हम लोग कैरेटिन लगाते जा रहे हैं। आप लोग को जब भी कोई भी काम करिए तो हाथ में ग्लव्स होना चाहिए। तो आप लोग देख सकते हो ग्लव्स मेरे हाथ में लगे हुए हैं, तो आप लोग भी ग्लव्स ज़रूर यूज़ करना, क्योंकि अगर ये नेल्स वगैरह में चले जाते हैं तो बाद में हम लोग अगर कोई खाने पीने के काम करते हैं तो हमारे नेल्स से हमारे मुंह में चले जाते हैं, जिससे हमें प्रॉब्लम हो सकता है। तो देख सकते हो हमारी क्लाइंट हमारा ही वीडियो देख रही है। और दोस्तों 75 के यानी कि पचहत्तर हज़ार सब्सक्राइबर कंप्लीट हो गया है दोस्तों। लाख एक लाख सब्सक्राइबर करना है तो जल्दी जल्दी दोस्तों जिन लोगों ने लाइक या फिर सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों प्लीज़ सब्सक्राइब करिए। तो अब हम कैरेटिन को करेंगे ड्राई। तो ड्राई के लिए पहले आपको कोल्ड ड्राई करना है, यानी कि ठंडा हवा करना है, गर्म हवा नहीं करना है। जब हमारा 50% अच्छी तरीके से हेयर ड्राई हो जाए तब आप लोग को हीट देकर और 50% ड्रायर करना है और हमारा 100% ड्रायर कंप्लीट करना है। तो ध्यान रखिए पहले ठंडी हवा से आप लोग को ड्रायर करना है, देन उसके बाद में गर्म हवा से। तो हम अब आयनिंग करने जा रहे हैं। तो हम आयनिंग यूज़ कर रहे हैं आइकॉनिक का ट्रिटेनियम प्रोफेशनल, जो कि बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट आता है और एक अमेजिंग सा शाइन देता है हेयर्स में। तो अगर आप लोग कोई फिलिप्स या फिर वेगा या फिर कोई छोटे मोटी कंपनी का जो होम केयर के लिए आयनिंग का यूज़ करते हैं, उससे अगर आप लोग Kerasmooth करोगे तो रिजल्ट नहीं आएगा। आप लोग को आइकॉनिक का ही लेना पड़ेगा या फिर कोई अच्छी ब्रांड का या फिर वॉल का कोई भी कंपनी लीजिए, लेकिन वो कंपनी एकदम प्रोफेशनल होनी चाहिए जिससे कि आप लोग को एक अच्छा सा शाइन मिले। तो ये मशीन आप लोग देखिए आइकॉनिक का, अगर आप लोग को लेना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ पर जाकर आप लोग इसे खरीद सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, हमने टेम्परेचर रखा है 230 और आप लोग देख सकते हो कि हम इसे कर रहे हैं आइनिंग। और आइनिंग में आप लोग देख रहे हो कि काफ़ी ज़्यादा स्मोक यानी कि धुआं निकल रहा है। ये धुआं वही है जो कैरेटिन का प्रोडक्ट लगाया है, वही स्मोक निकल रहा है। तो आप लोग चाहो तो क्लाइंट को एक मास्क दे सकते हो या फिर आप लोग खुद भी एक मास्क केयर, केयर करिए जिससे कि वो स्मोक या धुआं आप लोग के नाक में ना लगे। तो देखिए step by step हम पतले पतले सेक्शंस लेकर आइनिंग करते जा रहे हैं। अब यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि आइनिंग देखिए मैं एक हेयर्स पे कितने बार कर रहा हूँ, कम से कम पंद्रह बार बीस बार मैं आयनिंग कर रहा हूँ, रूट से थोड़े से मिडल तक, उसके बाद में मिडल से एंड तक, फिर दस से पंद्रह बार कर रहा हूँ। मतलब इतने ज़्यादा बार आप लोग को आयनिंग करना है, कम से कम पंद्रह से बीस बार जब आप लोग आयनिंग करोगे तो आप लोग का जो रिजल्ट आने वाला है बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट आएगा। किसी को समझ में ही नहीं आएगा कि क्या किया हुआ, इतना अच्छी शाइन कैसे आ रही है। तो दोस्तों आप लोग को पंद्रह बार कम से कम आयनिंग करना है। पहले रूट से लेकर जो मिडल लेंथ का एरिया है वहाँ तक करिए, देन उसके बाद में मिडल लेंथ से लेकर आप लोग को लास्ट बॉटम तक आप लोग को करना है। तो देखिए पहले मैं रूट से लेकर मिडल तक खाली कर रहा हूँ। पंद्रह बार आप लोग गिनोगे तो पंद्रह से बीस से कम नहीं होगा। और उसके बाद में आप लोग को मिडल एरिया से लेकर एंड तक आप लोग को करना है। तो इसी तरह आयनिंग करोगे तभी आप लोग को एक बहुत ही बेहतरीन सा और बेस्ट रिजल्ट मिलेगा। और हाँ, सबसे इंपॉर्टेंट दोस्तों, जब भी आप लोग आयनिंग करोगे ये ध्यान में रखना है कि प्रेशर आप लोग को ज़्यादा नहीं देना है। अगर ज़्यादा प्रेशर दोगे तो हेयर्स वहाँ से बर्न हो सकते हैं या फिर जल सकते हैं। तो आप लोग को बहुत ही प्रेशर नॉर्मल तरीके से देना है। हेयर्स के अकॉर्डिंग आप लोग को प्रेशर रखना है, हेयर्स के अकॉर्डिंग ही आप लोग को टेम्परेचर रखना है। अगर आप लोग नए इस बिगनर्स हैं इस हेयर स्टाइलिश वाली दुनिया में, तो आप लोग को टेम्परेचर ज़्यादा से ज़्यादा एक सौ अस्सी या फिर दो सौ तक ही रखना है। आप लोग को ज़्यादा टेम्परेचर नहीं रखना है। चाहिए आप लोग को ज़्यादा समय भले ही लगे, लेकिन आप लोग अगर ज़्यादा टेम्परेचर रखोगे और अगर फास्ट आयनिंग नहीं कर पा रहे हो आप लोग, तो हेयर्स बर्न हो सकते हैं, जल सकते हैं। तो दोस्तों प्लीज़ आप लोग ज़्यादा टेम्परेचर मत रखना अगर आप लोग इसमें बिगिनर्स हो तो। तो और देखिए step by step हम लोग पतले पतले सेक्शंस लेते हुए आयनिंग करते जा रहे हैं। दोस्तों आप लोग अपना प्यार इसी तरह बना के रखिए, मैं आप लोग के लिए और बहुत सारे वीडियो लाने वाला हूं। दोस्तों जब भी चार बजते हैं, चार बजे मेरा वीडियो आ जाता है, तो चार बजे आप लोग को हर बार वीडियो मिल जाते हैं। तो देखिए शाइन देख सकते हो कि कितना अमेजिंग सा आ रहा है। हमारा ये फाइनल लास्ट रिजल्ट चल रहा है और हमारा लास्ट वाला जो फाइनल रिजल्ट है आप लोग देख सकते हैं, जो आयनिंग हो चुके हैं कितने अमेजिंग सा है। मैं आप लोगों को वॉश करके भी दिखाऊंगा और फिर बताऊंगा कि आप लोग देखिए कितना अमेजिंग सा रिजल्ट आया है। और ये देखिए हमारा फाइनल रिजल्ट वन साइड का हमारा कंप्लीट हो चुका है आयनिंग, और अब हम आ चुके हैं एक लेफ्ट साइड में, और अभी वहाँ पर ज़्यादा सेक्शंस नहीं बचे, बस थोड़े सेक्शंस ही बचे हैं और इसे हम करेंगे कंप्लीट। और आप लोग देखिए कि एकदम ऐसा लग रहा है कि हमने कोई स्मूथनिंग किया है, बट आप लोग जब वॉश करेंगे तब आप लोग देखेंगे कि बहुत ही अमेजिंग सा रिजल्ट आया है, एकदम नेचुरल, पता ही नहीं चलेगा कि इसमें क्या किया हुआ, न ज़्यादा फ्लैट न ज़्यादा बाउंसी, एकदम मीडियम नेचुरल लुक दिखेगा, नेचुरल हेयर्स की तरह दिखाई देगा। तो देखिए पतले पतले सेक्शंस लेते हुए मैं फटाफट आइनिंग करते जा रहा हूँ। आप लोग भी इसी तरह आइनिंग करिए ताकि आप लोग का जो वर्क है वो ख़त्म हो जाए फटाक से। हाँ, पंद्रह से बीस बार ज़रूर करना है, फटाफट करने के चक्कर में ये नहीं कि पाँच से छः बार किए और छोड़ दिए, नहीं, आप लोग को पंद्रह से बीस बार तो करना ही है। दोस्तों लाइक ज़रूर करना, क्योंकि यहाँ तक वीडियो देख लिए हो, बहुत मेहनत लगती है वीडियो बनाने में, तो प्लीज़ दोस्तों लाइक करना और जिनको भी Kerasmooth के बारे में डाउट हो ये वीडियो ज़रूर शेयर करना।
मेरे वीडियो मेरे चैनल पर बहुत सारे कलर से रिलेटेड, हेयर कट से रिलेटेड, हेयर ट्रीटमेंट से रिलेटेड बहुत सारे वीडियो हैं। तो प्लीज़ दोस्तों आप लोग अपना प्यार इसी बनाए रखिए। मैं आप लोग के लिए नए नए वीडियो, जितना भी मुझे नॉलेज है सारे वीडियो मैं आप लोग के लिए लाता रहूँगा। कमेंट्स करके आप लोग ज़रूर बताते जाइए कि आप लोग को वीडियो कैसा लगा और किस टाइप के और सारे वीडियो चाहिए आप लोग को। और मेरा Instagram आईडी तो आप लोग को पता ही है, हेयर स्टाइलिश रोहित, लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पर जाकर आप लोग देख सकते हो। आप लोग के लिए मैं और भी, तो ये देखिए आयनिंग के बाद आप लोग देख सकते हो कि कितना अमेजिंग सा शाइन आ रहा है और एक बहुत ही बेहतरीन सा रिजल्ट आ चुका है। तो आप लोग को समझ में आ रहा होगा कि मैंने आप लोग को डिटेल में जैसे जैसे बताया वैसे ही आप लोग को करना है। आयनिंग देख सकते हो कि मैं नीचे की तरफ ले रहा हूँ, ज़ीरो डिग्री की तरफ। आप लोग को एकदम ज़ीरो डिग्री की तरफ नीचे की तरफ जब जैसे हम वन लेंथ करते हैं उसी के लेंथ में आप लोग को आयनिंग करना है। तो अब हम आ चुके हैं आगे की तरफ, जो हमारा कि ईयर टू ईयर वाला सेक्शन से आप लोग को यहाँ पर कान बचाकर आप लोग को आयनिंग करना है। आप चाहे तो क्लाइंट को बोल सकते हो कि कान पे हाथ रखिए ताकि आप प्रॉपर तरीके से आयनिंग कर पाए। दोस्तों वीडियो काफ़ी बड़ी है बट काफ़ी ज़्यादा नॉलेजेबल वीडियो है, तो दोस्तों लास्ट तक देखना, यहाँ तक देखे हो तो लास्ट तक और देखना ताकि आप लोग को जो भी छोटे मोटे डाउट्स हो पूरी तरीके से क्लियर हो जाए, कोई भी डाउट आप लोग के मन में ना रह पाए। या फिर अगर कोई डाउट रह भी जाता है तो आप लोग मुझे कमेंट्स कर सकते हो, मेरा Instagram आईडी पे आप लोग भी मुझे मैसेज कर सकते हो। तो देखिए step by step हम हमारा आयनिंग कंप्लीट कर लेते हैं। देन उसके बाद मैं बताता हूँ आप लोग को इसे होम केयर किस तरह करना है और इसे हमें किस तरह वॉश करना है, कौन सा शैम्पू यूज़ होगा, कौन सा कंडीशनर यूज़ होगा, सारे डिटेल में वीडियो है दोस्तों, सारी डिटेल में वीडियो। तो वीडियो पर आप लोग प्लीज़ शेयर करना, जिसे भी Kerasmooth के बारे में डाउट होगा प्लीज़ उसे शेयर करना ताकि उसका भी कुछ ना कुछ अच्छा नॉलेज बन जाए। तो चलिए हमारा ये फाइनल सेक्शन चल रहा है, पतले पतले सेक्शंस पे ही आप लोग को काम करना है। आप लोग ये नहीं कि ज़्यादा जल्दीबाजी में आप लोग ने मोटा सेक्शंस लिया जिससे कि आप लोग का जो रिजल्ट है वो हमें जिस तरह चाहिए वो मिला नहीं, तो कुछ मतलब नहीं, आप लोग को बहुत ही पतले पतले सेक्शंस पे ही काम करना है। तो देखिए आप लोग देख सकते हो कि मैं पाँच से छः बार, चार बार, पाँच बार पूरा, मतलब जब तक मैं सेटिस्फाई नहीं हो रहा हूँ आयनिंग कर रहा हूँ। तो अब हम आ चुके हैं वॉश पर, इसे हम करेंगे वॉश। तो जो भी हमारा कैरेटिन का क्रीम है उसे हम अच्छी तरीके से रिंस कर देंगे और कैरेटिन का जो भी कंडीशनर है वो आप लोग अब लगा सकते हो। जो कैरेटिन का कंडीशनर आता है वही यूज़ करना है। शैम्पू कंडीशनर आप लोग को होम केयर के लिए भी कैरेटिन का ही यूज़ करना है। जिस कैरेटिन को आप लोग करोगे उसी कैरेटिन का शैम्पू और कंडीशनर आप लोग को यूज़ करना है। ये नहीं कि आप लोग ने नॉर्मल कोई और शैम्पू कंडीशनर यूज़ कर लिया, नहीं। इससे क्या होगा कि आप लोग का जो कैरेटिन, जो Kerasmooth है वो बहुत जल्दी निकल जाएगा क्योंकि उसमें सल्फर की मात्रा ज़्यादा होती है। इसीलिए मैं आप लोग को बोल रहा हूँ कि कैराटीन का जो शैम्पू कंडीशनर आता है उसी को आप लोग को अच्छी तरीके से होम केयर के लिए यूज़ करना है। तो वॉश करने के बाद में हमने कंडीशनर किया और अब हम इसे ड्राई कर रहे हैं और ड्राई अच्छी तरीके से आप लोग को करना है। देखिए मैंने इसमें कोई ब्रश भी यूज़ नहीं किया, बस मैंने नॉर्मल सा एक ब्लास्ट ड्राई किया है और स्ट्रेट ऊपर से नीचे की तरफ ही ड्रायर करना है। जब भी आप लोग कोई भी ड्राई करेंगे, ये नहीं कि कैसा भी आप लोग को ड्रायर कर देना है। और अब हम इसमें लगाएंगे सीरम। स्ट्रिक्स का सीरम आप लोग यूज़ करिए, काफ़ी बेहतरीन रिजल्ट आता है और काफ़ी कम प्राइस में आप लोग को अच्छी क्वांटिटी में आप लोग को मिल जाता है। तो अब हम इसे सीरम जब लगाएंगे तब आप देखिए इसका अमेजिंग सा रिजल्ट और एक शाइन कितना बेहतरीन सा आएगा। तो होम केयर के लिए शैम्पू, कंडीशनर और सीरम, ये तीन चीज़ें आप लोग को लेनी होगी, जो भी केराटिन का आप लोग करा रहे हैं उसी केराटिन कंपनी का। तो ये है हमारा फाइनल रिजल्ट। कैसा लगा आप लोग को कमेंट्स करके ज़रूर बताना दोस्तों। और यहाँ तक आए हो और अभी तक लाइक नहीं किया हो तो दोस्तों प्लीज़ लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाना, क्योंकि दोस्तों काफ़ी मेहनत लगती है। आप लोग को अगर Kerasmooth कराना हो तो आप लोग मुझे कमेंट्स करिए, आप लोग मेरे सलून में आ सकते हो। मेरा सलून है कल्याण सिटी, मुंबई में आता है ये। और आप लोग का बहुत ही ज़्यादा कमेंट्स आता है, मैसेज आता है कि आपका सलून कहाँ है, तो मेरा सलून है कल्याण सिटी इन मुंबई। तो वहाँ पर आइए और मेरे सलून में आप लोग Kerasmooth, केराटिन, स्ट्रेटनिंग जो चाहे वो करा सकते हो। और इसी तरह आप लोग को वीडियो मिलते रहेंगे। आप लोग भी अपना प्यार बनाए रखिए और स्क्रीन पे जो भी वीडियो आ रहे हैं वो देखते रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care.